जर्मनी है वाल्वार टू के समय की जर्मनी के बर्लिंग शहर में एक बच्चा जिसका नम बुरुनो होता है वो अपने परिवार के साथ रहता है वाल्वार की वज़े से पूरे शहर के हालत कुछ अच्छी नहीं होती पूरे शहर में अफरा तफरी होती है और Bruno को इस बारे में कोई भी जानकारी नहीं होती क्योंकि Nordic RN होने की वज़े से उसे Hitler या Nazi से कोई खत्रा नहीं होता Nordic RN वो चाती थी जो जर्मनी में उचे बदो पर थी और जूस लोगों को अपना दुश्मन मानती थी एक दिन जब Bruno अपने दोस्तों के साथ बेफिक्र होकर घर लोटता है तो वो महसूस करता है कि उसके पूरे घर में हलचल मजी हुए उनके सर्वेंट्स पूरे घर को साफ कर रहे हैं फनीचर को कपड़े से ढख रहे हैं और उनका समान भी बांदा जा रहे है पर Bruno को कुछ भी समझ में नहीं आता कि हो क्या रहे तब उसकी मॉम जिनका नाम Elsa होता है वो उसे वहाँ पर आकर बताती है कि उसके पिता रॉल्फ का पॉमोशन हो गया है Bruno को कुछ ज्यादा समझ में नहीं आता और इसलिए वो अपनी मॉम से पूछता है क्या डैड अभी भी एक सिपाई है दरसल उसके डैड नाजी सिना में एक बड़े ओधे पर होते हैं वो एक अफसर होते हैं और इसलिए अब इनके पूरे परिवार को कंट्री साइड जाना है क्योंकि उनका वहाँ पर क्लाष्वर हो चुका है ब्रूनो की मॉम ब्रूनो को कहते हैं तुमारे डैड तुमें सब कुस समझा देंगी अब इनका पूरा परिवार एक साथ बैठता है और ब्रूनो के पिता उसे बताते हैं कि वो वहाँ और ने दोस्त बना सकते हैं और उसके पितर रैल्फ उसे समझाते हैं कि जाओ जा रहे हैं वो घर बहुत ही बड़ा और बहुत सुन्दर है और क्योंकि वो एक शोलजर है इसलिए उनकी जिम्मेदारी है कि उनका देश उन्हें जहां भी बुलाए उन्हें वहाँ जाना चाहिए और उन्हें बहुत खुशी होगी अगर उनका परिवार उनके साथ रहेगा उसी रात ब्रुनो के घर पे रैल्फ की पर्मोशन की पार्टी होती है कई छोटे बड़े ऑफिसर्स रैल्फ के घर आते हैं उसे सल्यूट करते हैं और उसे पर्मोशन की बधाई भी देते हैं पार्टी के दौरान भी ब्रुनो खुश नहीं होता क्योंकि उसका जाने का बिल्कुल भी मन नहीं है अगले सुबे ब्रुनो जब अपने दोस्तों के साथ खेल रहा होता है तब ही उसकी मौम उसे आवाज देती है उसकी मौम कहते हैं कि जाने का समय हो गया हाला कि ब्रुनो जाना नहीं चाता लेकिन उसे अब जाना होगा उसकी मौम कहते हैं कि अपने दोस्तों को गुडबाई कहने का वक्त हो गया है ब्रुनो अपने घर को अच्छी तरह से देखता है और इसके बाद वो अपने माबाप के साथ कंट्री साइट चला जाता है वहाँ पर उनका घर बहुत बढ़ा होता है सबको घर बहुत पसंद आता है लेकिन ब्रुनो को वो घर पसंद नहीं आता क्योंकि उसे अभी भी अपने घर की अपने पुराने दोस्तों की याद आ रही होती है अब ब्रुनो खिड़की से देखता है वहाँ पर आस-पास कुछ भी नहीं होता लेकिन उसे बहुत दूर तू छोटे छोटे घर दिखाई देते ही इसके बाद ये दिखाया जाता है कि इनके घर में एक हाउस मेड होती है इसका नाव मारिया होता है और ब्रुनो को उससे बात करके बहुत अच्छा महसूस होता है ब्रुनो के पिता एक नाजी शोलजर है इसलिए उनके घर में शोलजर्स का आना जाना लगा रहता है लेकिन ब्रुनो को शोलजर्स कुछ खास पसंद नहीं आते ब्रुनो अपने बेटरूम की खिर्के से देखता है कि पास में एक फार्म है जहां से बच्चों की आवाज आरी होती है वो ये बात अपनी मॉम से कहता है कि मैंने यहाँ पर बच्चों की आवाजी सुनी है क्या मैं उनके साथ खेल सकता हूं उसकी मॉम बोलती है कि मैंने तो कोई आवाजी नहीं सुनी, अगर बच्चे हैं तो तुम खेल सकते हो, तब ही वहाँ पर एक फार्मर आता है, वो सबजिया लेकर आता है, और जब वो जा रहा होता है, तो ब्रुनो देखता है कि उसने कपडों के नीचे खास तरह का पजामा पहना होता है, ब्रुनो अपनी मॉम से कहता है कि आपने देखा, वो फार्मर कुछ अजीब था, उसने अपनी पैंट के नीचे एक पजामा पहना हुआ था, ब्रुनो की मॉम उसकी बात का जवाब नहीं देती है, और वहां से चली जाती है, इसके बाद ब्रुनो अपनी ड उसकी बात का जवाब देती है, उसकी मॉम आपर आ जाती है, और वो ब्रुनो से पूछती है कि तुमें फार्म के बारे में किसने बताया, वो कहता है कि मैंने अपनी रूम की विंडो से देखा, दरसल ये एक कंसंट्रेशन कैम्प होता है, जो वर्ड वोर टू के समय हिटल ने बनवाए थी, यहाँ पर वो जूस लोगों को और बाकी कैदियों को रखते थी, ब्रुनो की मॉम उसे जाने के लिए कहती है, और वो अपने हस्बेंट से कहती है कि तुमने कहा था कि हमारे घर से कंसंट्रेशन कैम्प बहुत दो रोगा, वो कहता है कि दूरी है, मुझ अगले दिन जब बहार जाता है, तो वो देखता है कि घर के पीछे एक दर्वाजा है, और जब वो वहां से जा रहा होता है, तब ही उसकी मौम उसे देख लेती है, और वो उसे वापस अंदर बला लेती है, रात को उसके डैन उसे बताते है कि हमने तुम्हाले एक क्यूट बुटर बुलाया है जो तुम्हें और तुमारी बहन को बढ़ाने के लिए हपते में दो बार आएगा लेकिन बुरूनो को इससे खुशी नहीं मिलती क्योंकि वह भार जाना चाहता है बच्चों के साथ खेलना चाहता है बुरूनो को कुछ समझनी होती कि यहाँ पर क्या चल होगे बुरूनो कहता है कि मैं जूला बनाऊंगा वहाँ पर एक बुढ़ा आद्मी काम कर रहा होता है यह वही आदमी होता है जो उनके पीचन में सबजियां लेकर आया था, कोटलर उस बुड़े आदमी को जोर से चिला कर बलाता है, और उसे कहता है कि इसे पीछे ले जाओ, वहाँ पर स्टोर्रूम में टायर सुंगे, और जो टायर से चाहिए इसे दे दो, वो आदमी बुरूनो को पीछे ले जाता है, और देखता है कि धुआ उट रहा है, और बुरूनो जोले के ऊपर चड़तर उस धुए को देखने की कोशिश करता है, लेकिन बुरूनो का पैर फिसलता और गिर जाता है, इसके बाद जो बुड़ा आदमी वहाँ पर होता है, जो इनके घर में काम करता है, वो बुरूनो को अ और वो ब्रुनो के पैर पर चोट देखकर हjoram जाती है ब्रुनो बोलता है कि मैं जोला जोल रहा था और मेरा पैर फिसलिया मज़े चोट लगी लेकिन पेविल की मॉम ब्रुनो को अंदर भीज देती है और पेविल को उसकी काम के लिए थैंक्स बोलती है अगले दिन एक ट्यूटर ब्रुनो को और उसकी बड़ी बहन ग्रेटर को पढ़ाने के लियाता है वो उन्हें नाजीस की हिस्टरी पढ़ाता है जो ब्रुनो को बिल्कुल भी पसंद नहीं आती ब्रुनो एक दिन चुपकर घर के पीछे जाता है और वो उसी स्टोर रुम में जाता है जहाँ पर उसने ऊपर रोशन दान देखाता और वो उस रोशन दान से कूट कर बाहर चला जाता है बाहर जाने के बाद वो देखता है चारो तरफ जंगल होता है जिसे Bruno farm समझता है तब ही हो देखता है कि वहाँ पर एक बच्चा बैठा होता है Bruno उसके सामने जाता है और वो बच्चा Bruno को देखकर डर जाता है इस बच्चे ने stripes वाले कपड़े पहने होते हैं यानि कि इस बच्चे के कपड़ों में lines होती है और तारों के उस तरब जितने भी लोग होती सब के कपड़ों पर stripes होती है क्योंकि ये सब गुलाम है, सब कैदी है और ये बच्चा जो मात्र 8 साल का है ये भी उन गुलामों में से एक है Bruno से पूस्ता है क्या तुम्हारे दोस्त है क्योंकि वो भूका है, वो एक कैदी है हाला कि वो 8 साल का है लेकिन इस वक्त World War 2 के समय आपकी उम्र कोई मानने ने रखती आप किस कम्यूनिटी से हो, किस देश से हो सिर्फ ये मानने रखता है Bruno कहता है कि मेरे पास कुछ खाने के लिए नहीं है Bruno उसके कपड़ों पर एक नमबर देखता है और Bruno को लगता है कि ये सारा दिन यहाँ पर खेलते रहती और ये किसी गेम का पार्ट है जिसकी वज़े से उसके कपड़ों पर एक नमबर दिया गया है लेकिन शमून उसे बताता है कि यहाँ पर हर एक कपड़ों पर अलग अलग नंबर है दरसल यह सब कह दी है और इसलिए इने नंबर दिये गए तब ही वहाँ पर एक जोरता रवाजा दी है और शमूल जल्दी से उठता है और वहाँ पर एक ट्रॉली होती है, वो से उठाता और वहाँ से जाने लगता है ब्रुनो बोलता है कि मुझे तुमसे मिलकर अच्छा लगा शमूल करता है कि मुझे भी तुमसे मिलकर अच्छा लगा और शमूल वहाँ से चला जाता है अगले दिन ब्रुनो एक बार फिर उसी जगा पर आता है और इस बार वो चौकलेट लेकर आता है लेकिन वो वहाँ पर शमूल का बहुत देर तक इनतजार करता है और शमूल वहाँ पर नहीं आता और ब्रुनो घर वापस आ जाता है अगले दिन फिर दुबारा से वो अपने जूले पर बैठा होता है दरसल वो अपने मॉम और डैड के जाने का इंतजार कर रहा होता है और जैसे उसकी मॉम डैड जाते है वो भागतावा उसी जगा पर जाता है क्योंकि वो शमूल से मिलना चाता है उसने अभी तक इस पूरी जगा में एक ही बच्चा देखा है जो उसकी उम्र का है और आज वो शमूल से मिलता है वो शमूल से पूसता है कि तुम लोग हमेशा ये स्ट्राइब वाले पजामास क्यों पैन के रखते हूं शमूल बताता है कि हमारे कपड़े हमसे छील ली और बदले में हमें ये कपड़े दी मैं सोल्जर्स को बिल्कुल पसंद नहीं करता ब्रुनो शमूल के लिए यहां पर खाना भी लेकर आता है और इस बार उसके पास एक बाल भी होती है वो शमूल के साथ खेलना चाता है लेकिन शमूल का पूरा ध्यान खाने पर होता है क्योंकि concentration camp में इने खाने के लिए भरपेट नहीं दिया जाता ब्रुनो शमूल के तरब अपनी ball फिकता है वो ball उठाकलाता और शमूल को देता है वो कहता है कि दुबारा इसे अंदर मत फिकना ब्रुनो बोलता है कि तुम्हें खेलना पसंद नहीं है शमूल कहता है हाँ मुझे खेलना अच्छा लगता है लेकिन यहाँ पर नहीं क्योंकि यहाँ पर यह बच्चा एक कैदी है मातर आठ साल का ब्रुनो शमूल को कहता है कि तुम मेरे घर पर खाना खाने के लिए आना शमूल कहता है कि मैं नहीं आ सकता ब्रुनो पुस्ता है क्यों? शमूल बोलता है क्योंकि मैं एक जियूस हूँ और इसके बाद सीटी बसती है और शमूल भागतावा वहां से चला जाता है क्योंकि ये सीटी जर्मन नाजी सेना के सोलजर्स की होती है और अगर शेमूल वहाँ पर टाइम पर नहीं गया तो उसे सजा दी जाएगी वहीं दूसरी तरफ ये दिखाये जाता है कि हवा में उठते वे उस काले धुए को बुरुनो की मॉम भी देखती है वहाँ पर ल्यूटिनेंट कोटलर होता है और वो उसे पूछते कि ये धुवा कैसे है वो बताता है कि पास में एक कंसेंट्रेशन कैम्प है और वो सब कुछ समझ जाती है दरसल इन कंसेंट्रेशन कैम्प में जो लोग काम नहीं कर पाते खास तोर पर बच्चे और बुडे उन सब को एक साथ एक जगा ले जाकर मार दिया जाता है और जब उनकी डेड बॉडिस को जलाय जाता है तो ये दुमा उसी का होता है ब्रुनो की मॉम एलसा को इस बारे में कुछ भी नहीं पता होता और ये बात जाने के बाद उसे बहुत दुख होता है वो अपने हस्बिन के पास आती है और उनसे कहते हैं कि ये सब नहीं होना चीए रॉल्फ कहते हैं कि मुझे ये सब करना पड़ेगा ये वार है एलसा बोलती कि वार नहीं है तुम मासुम लोगों को मार रहे हो लेकिन एलसा की बास से रॉल्फ को कुछ जादा फर्क नहीं पड़ता क्योंकि वो एक कटर आफिसर है और उसे ये सब करना होगा क्योंकि ये सारे के सारे हिटलर के आदेश होती अब उसी रात को ब्रुनो के दादा जी खाने बराते और बाते करते करते उन्हें इस बात पर शक होता है कि ल्यूटिनेंट कॉटलर का परिवार जियूस होने की वज़े से भाग गया कॉटलर इस बात से घबरा जाता है और ब्रुनो भी हैरान होता है कि पैवल को इतनी थोटी गलती के लिए इतना क्यों मारा गया दरसल पैवल की गलती ये नहीं है कि उसने वाइन का गिलास किराया बल्कि उसकी गलती ये है कि वो एक जियू है बाद में ब्रुनो की भेन उसे बताती है कि जिसे वो फार्म समझता है वो एक concentration camp है और वहाँ पर juice रहते हैं वो सब कैदी है और उन्हें कैद इसले किया गया है क्योंकि वो शैतान है वो बुरे लोग है जैसा कि उनके teacher ने उन्हें बता है अगले दिन ब्रुनो देखता है कि शैमूल उनके घर पर बरतन साफ कर रहा होता है दरसल आज रात को यहाँ पर एक party होती है ब्रुनो शैमूल को देखकर खुश हो जाता है और वो बोलता कि तुम यहाँ पर कैसे आए शेमूल बताता है कि उन्हें ये बरतन साफ करने के लिए कुछ छोटे हाथों की जुरूत थी वहाँ पर कुछ खाने की चीज़े भी होती है और ब्रुनो शेमूल को खाने के लिए कुछ देता है और जब शेमूल उसे खा रहाता है तब passé वहां पर Courtler आ जाता है Courtler शमूल से गुस्से में पूस्ता है क्या तुमने है चुराया वो कहता है यह मेरा दोस्त है और इसने मुझे दिया और जब Courtler ब्रुनो से गुस्से में पूस्ता है तो ब्रुनो डर्के मारे यह बता देता है कि मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया इसके बाद वो Bruno को वहाँ से भेज़ देता है लेकिन Bruno को दिली दिल में बहुत दुख होता है वो दुवारा उस जगा पर आता है लेकिन तब तक वहाँ से शमूल जा चुका होता है Bruno भागता हुआ उस जगा पर जाता है जहाँ पर वो शमूल से मिलता है लेकिन शमूल वहाँ पर नहीं होता उसी दिन Bruno के घर कुस शोलजर साते है और वो सब मिलकर जू कैम की एक डॉक्यूमेंटरी देख रहे होते है और Bruno भी इस डॉक्यूमेंटरी को छुप कर देखने लगता है उस डॉक्यूमेंटरी में ये दिखाये जाता है कि जूस लोग कंसेंटरेशन कैम्प में बहुत खुश है और Bruno को लगता है कि कंसेंटरेशन कैम्प एक अच्छी जगा है जहाँ पर सभी लोग खुश है दरसल इन लोगों ने ये डॉक्यूमेंटरी दुनिया को दिखाने के लिए बनाई होती है लेकिन सच्चाई कुछ और ही होती है इसके बाद Bruno कई बार शेमूल से मिलने के लिए जाता है कभी वो अपना बैदमिंटन लेके जाता है वो शेमूल के साथ खेल सके कभी वो उसके लिए खिलोना लेकि जाता है लेकिन शेमूल उसे नहीं मिलता और एक दिन शेमूल वहीं पर बैठा होता है जहाँ पर Bruno उससे मिलता है Bruno उसे देख कर खुश होता है और वो दोनों वहाँ पर खेलते भी है Bruno की आँख में गहरी चूट होती है जैसे उसे किसी ने बहुत पुरी तरह से मारा हो शेमूल Bruno को उस दिन के लिए माफ कर देता है और इसके बाद ही खेलते ही और यहाँ पर यह दिखाय जाता है शेमूल खेलते खेलते पहली बार हसता है कई दिनों से मिलते मिलते अब यह दोनों बहुत अच्छे दोस्त बन चुकी वही घर पर यह दिखाय जाता है Bruno की मौम Elsa नहीं चाहती कि उसके बच्चे इस माहौल में पले जहां पर बेगुनार लोगों को मारा चाता है वो अपने पती को एक मडरा समस्ती है और अब Bruno के डैड यह डिसाइड करते हैं कि वो अपने दोनों बच्चों को यहां से कहीं और भीज देंगी वो अपने दोनों बच्चों को बलाती और वो Bruno से पूसने क्या तुम यहां पर खुश हो वो कहता हाँ मैं आपर खुश हूँ यह जवाब सुनने के बाद उसकी बहन उसे ध्यान से देखती है क्योंकि Bruno यहां पर खुश नहीं था लेकिन अब शमूल की वज़े से उसकी दोस्ती की वज़े से वो यहां पर खुश है और वो अपने पुराने दोस्तों को भी मिस नहीं करता इसलिए वो यहां से नहीं जाना चाता लेकिन Bruno के डैड यह कहते हैं कि हम तुम दोनों को यहां से कहीं और भीज रहे हैं अब यह बताने के लिए Bruno शमूल से मिलता है कि हम कल लंच के बाद हमेशा के लिए यहां से जा रहे हैं इस बास से यह दोनों उदास है Bruno शमूल को बोलता है कि मैं तुम्हारे डैड को ढूडने में तुम्हारी मदद करूँगा दरसल शमूल के डैड कई तिनों से लापता होती है तभी Bruno के हाथ में जो स्टिक होती है वो मिट्टी पे मारता है और वहां से मिट्टी उठती है और उसके दिमाग में एक आईडिया आता है वो कहता है कि मैं यहां पर खड़ा खोद कर नीचे से तारो के उस तरफ आसकता हूँ शमूल कहता है कि मैं भी उस तरफ आसकता हूँ Bruno कहता है तुम्हारे डैड उस तरफ लापता हुए थी या नहीं लेकिन एक प्रॉब्रम है मैं तुम्हारी तरह नहीं दिखता शमूल बोलता है कि तुम मेरी तरह कपड़े पहनोगी तो तुम भी मेरी तरह दिखोगी ब्रुनो कहता है कि मैं कपड़े लहूंगा कैसी शमूल बोलता है कि वहाँ पर बहुत सारे कपड़े हैं बस तुम अपने बाल कटवा लेना जिस तरह से मेरे हैं ब्रुनो कहता है मैं ऐसा नहीं कर सकता। शमूल कहता है कि तो फिर तुम अपने बाद चुपा लेना। और वो ये कहता वो वहाँ से चला जाता है कि कल हम यही पर मिलेंगे। और अगले दिन ब्रुनो वहाँ पर आ जाता है। शमूल उसके लिए कपड़े भी लाया था और साथ में कैब भी होती है जिसे पहनने के बाद आप शमूल और ब्रुनो दोनो एक जैसे दिखते ही। इसके बाद ब्रुनो जमीन में गड़ा करके उस तरफ आ जाता है जिस तरफ शमूल होता है। दरसल ब्रुनो के लिए ये पूरा एक मिशन होता है और इस मिशन में वो शमूल के डैड को ढूनना चाता है। और ये दोनों उस जगा से कैम के बीचों बीच आ जाते हैं जहाँ पर बहुत सारे जूस लोग होते हैं और इन सब ने स्ट्राइप्स वाले कपड़े पहने हुए। ब्रुनो शमूल को बोलता है क्या हम कैफे जा सकते हैं। शमूल बोलता है यहाँ पर कोई कैफे नहीं है। दरसल ब्रुनो को पता है नहीं होता कि ये सब कैदी हैं। इसके बाद ब्रुनो कहता है कि मुझे लगता है मुझे घर जाना चाहिए। क्योंकि उसको वहाँ का माहौल बहुत अजीब लग लग रहा होता है। शमूल कहते है मिरे डैड का क्या। ब्रुनो कहते है ठीक है चला हमने ढूरते हैं। बहां पर जितने भी जूस लोगोते हैं वो उन सब को वहाँ से बाहर ले जाते है। वहीं दूसरी तरफ घर पर ये दिखाय जाता है कि Bruno की मॉम को पता चल जाता है कि Bruno घर पर नहीं है और इसके बाद Bruno की मॉम, डैड और कुछ सिपाई सब मिलकर Bruno को ढूरना शुरू कर देती और कुटों की मदल से वो ये पता कर लेते हैं कि Bruno किस तरफ गया होगा और धीरे धीरे Bruno की मॉम, डैड और सिपाई उस तरफ बढ़ते हैं जिस तरफ कंसंट्रेशन कैम्प होता है यहाँ पर बहुत जोर से बारिश भी शुरू हो जाती है और Bruno को, शैमूल को और सारे जूस लोगों को एक बहुत बड़े हॉल के अंदर ले जाता है और उनसे कहा जाता है कि तुम सब अपने कपड़े उतारो, तुम्हें यहाँ पर शार दिया जाएगा और यह सब अपने कपड़े उतारते हैं और इसके बाद German soldiers बाहर से दर्वाजे बंद कर देते हैं वहीं दूसरी तरफ यह दिखाये जाता है कि जिस बहुत बड़े हॉल के अंदर ब्रुनो को, शमूल को और बाकी सभी जूस लोगों को बंद किया गया था वो एक बहुत बड़ा गैस चैमबर था और German soldiers उपर से जहलीली गैस उस चैमबर के अंदर छोड़ते थे अंदर सब लोग डर रहे होते, चीख रहे होते, चिला रहे होते लेकिन उनकी आवाज सुनने वाला वहाँ पर कोई भी नहीं होता बाहर ब्रुनो के डैड अब ये समझ जाते कि हो नहों, ब्रुनो को और सब जियूस लोगों को चिमनी के अंदर ले गए जहाँ पर वो उन सब को मारने वाले और जब तक ब्रुनो के डैड उस चिमनी तक उस गैस चेमबर के भाहर तक पहुशते हैं तब तक वहाँ पर पूरी तरा से सननाटा चाच चुका होते हैं क्योंकि ब्रुनो, शेमूल और जितनी भी लोग वहाँ अंदर होते हैं वो सब के सब मर चुके होते हैं और ब्रुनो के डैड रॉल समझ जाते हैं कि उनका बेटा इस चैमबर के साथ बाकी जूस लोगों के साथ अब इस दुनिया में नहीं रहा हो मर चुका है और वो इसी दुक के साथ जोर से चिला दें और बाहर ब्रुनो की मौम और उसकी सिस्टर उस जगा पर होते हैं जहां पर ब्रुनो ने अपने कपड़ उतारे थे और वो अपने पती की चीक की आवाज सुनकर समझ जाती है कि कोई अनोनी हो चुकी है और वो अपने ब्रुनो के कपड़ों को बखड़ कर वहीं पर जोर जोर से रोना शुरू करती है और अन्त में उस गैस चेंबर का दर्वासा दिखाय जाता है जहां पर अंदर सब की डेट बॉडिस बड़ी है और बाहर बहुत सारे स्ट्राइपस वाली ड्रेसिस लटकी हुई है और इसी के साथ ये कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है